अगर आप बिहार या नेपाल के मिथिला क्षेत्र के रहने वाले हैं तो आपके लिए एक बड़ी खुशखबरी है। आप चाहे दुनिया के किसी भी कोने में रहते हों, लेकिन अगर आपको अपनी मिथिला की संस्कृति से प्यार है तो ये खबर आप ही के लिए है। अब अगर आप दुनिया के किसी भी कोने से उड़कर Darbhanga Airport पर पहुंचेंगे या Darbhanga Airport से उड़ान भरेंगे तो आपका स्वागत मिथिला की कला संस्कृति से एयरपोर्ट पर किया जाएगा। चलिए ज़्यादा सस्पेंस नहीं रखते हुए हम आपको ये पूरी खबर बताते हैं। 8 नवंबर 2020 को उड़ान योजना के तहत शुरू हुआ Darbhanga Airport अब यात्रियों की संख्या के मामले में कई रिकॉर्ड कायम कर चुका है। इस एयरपोर्ट पर न सिर्फ मिथिला बल्कि दुनिया के कई इलाकों के लोग आते जाते हैं। इसी को देखते हुए बिहार सरकार ने एक योजना बनाई है जिसके तहत वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट के तहत Darbhanga Airport पर Mithila Makhana और Mithila Painting की दुकानें खोली जा रही हैं। इसका सीधा फायदा मिथिला के मखाना उत्पादक किसानों और Mithila Painting बनाने वाले कलाकारों को मिलेगा, जो बिचौलियों के पास गए बिना सीधे-सीधे अपने प्रोडक्ट उच्च स्तरीय ग्राहकों तक पहुंचा सकेंगे। साथ ही इससे मिथिला की कला संस्कृति को पूरी दुनिया में प्रचारित प्रसारित करने का एक अवसर भी उपलब्ध होगा। वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट योजना को अमली जामा पहुंचाने के लिए दरभंगा डीएम राजीव रौशन ने मिथिला के मखाना उत्पादक किसानों, व्यापारियों और Mithila Painting के कलाकारों के साथ एक बैठक की। बैठक में मिथिला के मखाना उत्पादक किसानों, व्यापारियों और कलाकारों ने डीएम से ये मांग की कि उन्हें Darbhanga Airport और दरभंगा कलेक्ट्रेट में जगह दी जाए ताकि वे Mithila Makhana और Mithila Painting की दुकानें खोल सकें। बैठक में डीएम राजीव रौशन ने अधिकारियों को ये आदेश दिया कि Darbhanga Airport और दरभंगा कलेक्ट्रेट परिसर में Mithila Painting और Mithila Makhana की दुकानें खोलने के लिए जगह उपलब्ध कराई जाए। डीएम के इस आदेश के तहत किसी एक व्यापारी और किसी एक Mithila Painting बनाने वाली एजेंसी को एयरपोर्ट और समाहरणालय में दुकान खोलने की अनुमति दी जा सकती है। इस आदेश के बाद स्थानीय कलाकारों और मखाना उत्पादक किसानों व व्यापारियों में खुशी की लहर है। हम आपको बता दें कि पिछले साल मुजफ्फरपुर की लीची Darbhanga Airport से देश के कई कोनों में भेजी गई थी। Darbhanga Airport पर अभी कार्गो की सुविधा नहीं है। इस सुविधा की मांग यहां के व्यापारी लगातार कर रहे हैं और आने वाले समय में यहां कार्गो की सुविधा मिलती है तो यहां से न सिर्फ Mithila Makhana बल्कि Mithila Painting, हाजीपुर का केला और मुजफ्फरपुर की लीची जैसे प्रसिद्ध उत्पादों को दुनिया के कई इलाकों में पहुंचाया जा सकेगा। दरअसल उड़ान योजना के तहत संचालित Darbhanga Airport ने न सिर्फ यहां से आवागमन की सुविधा उपलब्ध कराई है बल्कि कई आर्थिक गतिविधियों को भी बढ़ावा दिया है और यहां के व्यापारी लगातार उसका लाभ उठा रहे हैं।
मिथिला की ऐसी ही पॉजिटिव खबरें देखने के लिए हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।